डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। पिछली सुनवाई पर कोर्ट ने सुरक्षा चूक की जांच के लिए गठित केंद्र और पंजाब सरकार की कमेटियों को जांच आगे बढ़ाने से रोक दिया था। इससे पहले सात जनवरी को सुप्रीम कोर्ट ने रजिस्ट्रार जनरल पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पंजाब यात्रा संबंधित सभी रिकॉर्ड सुरक्षित करने का निर्देश दिया था। कोर्ट ने पंजाब राज्य, केंद्र और राज्य एजेंसियों को रजिस्ट्रार जनरल के साथ सहयोग करने और पूरे रिकॉर्ड तुरंत उपलब्ध कराने का निर्देश दिया था। कोर्ट ने कहा कि पुलिस महानिदेशक चंडीगढ़ यूटी और एनआईए का एक अधिकारी जांच के लिए नोडल अधिकारी हो सकते हैं। पैरा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि एक बेटी अपने हिंदू पिता की मृत्यु के बाद उनकी स्व-अर्जित संपत्ति या सामूहिक संपत्ति के विभाजन में प्राप्त हिस्से को विरासत में लेने में सक्षम है। इस मामले में विचाराधीन संपत्ति निश्चित रूप से मारप्पा गौंडर की स्व-अर्जित संपत्ति थी। अपीलकर्ता द्वारा उठाया गया प्रश्न यह था कि क्या स्वर्गीय गौंडर की एकमात्र जीवित पुत्री कुपाई अम्मल को ये संपत्ति उत्तराधिकार से विरासत में मिलेगी और उत्तरजीविता द्वारा हस्तांतरित नहीं होगी। अदालत इस सवाल पर विचार कर रही थी कि क्या एक इकलौती बेटी को अपने पिता की अलग-अलग संपत्ति विरासत में मिल सकती है। इस मुद्दे का उत्तर देने के लिए सर्वोच्च न्यायालय की पीठ ने प्रथागत हिंदू कानून और न्यायिक घोषणाओं का भी उल्लेख किया, जिसमें कहा गया था कि एक विधवा या बेटी के अधिकार को स्व-अर्जित संपत्ति या एक हिंदू पुरुष के बिना वसीयत मौत होने पर सहदायिक संपत्ति के विभाजन में प्राप्त हिस्सा प्राप्त करने का अधिकार है। इसे न केवल पुराने प्रथागत हिंदू कानून के तहत बल्कि विभिन्न न्यायिक घोषणाओं के तहत भी अच्छी तरह से मान्यता प्राप्त है। पैरा। मिताक्षरा कानून भी उत्तराधिकार द्वारा विरासत को मान्यता देता है, लेकिन केवल एक व्यक्ति, पुरुष या महिला के अलग-अलग स्वामित्व वाली संपत्ति के लिए। मिताक्षरा कानून द्वारा महिलाओं को इस तरह की संपत्ति की उत्तराधिकारी के रूप में शामिल किया गया है। विरासत के हिंदू कानून अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस से पहले मिताक्षरा के बंगाल, बनारस और मिथिला उप विद्यालयों ने केवल पांच महिला संबंधों को विरासत के हकदार होने के रूप में मान्यता दी थी: विधवा, बेटी, माता, पैतृक दादी और पैतृक परदादी। पैरा। मद्रास सब स्कूल ने बड़ी संख्या में महिला उत्तराधिकारियों की विरासत क्षमता को मान्यता दी, जो कि बेटे की बेटी, बेटी की बेटी और बहन की है, जिन्हें वारिस के रूप में स्पष्ट रूप से हिंदू कानून अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस में वारिस के रूप में नामित किया गया है। बेटे की बेटी और बेटी की बेटी को बम्बई और मद्रास में बंधु के रूप में स्थान दिया गया। पैरा। उपरोक्त चर्चाओं से यह स्पष्ट है कि प्राचीन ग्रंथों के साथ-साथ स्मृति, विभिन्न प्रसिद्ध विद्वानों द्वारा लिखी गई टिप्पणियों और यहाँ तक कि न्यायिक घोषणाओं ने कई महिला वारिसों के अधिकारों को मान्यता दी है। पत्नियां और बेटी उनमें से सबसे प्रमुख हैं। परिवार में महिलाओं के भरण-पोषण के अधिकार हर मामले में बहुत महत्वपूर्ण अधिकार थे और कुल मिलाकर ऐसा प्रतीत होता है कि कुछ टिप्पणीकारों ने पहले की स्मृतियों में महिलाओं के उत्तराधिकार के अस्पष्ट संदर्भों से प्रतिकूल निष्कर्ष निकालने में गलती की। मिताक्षरा के विचार इस मामले पर अचूक हैं। विजनेश्वर भी।
कहीं भी इस विचार का समर्थन नहीं करते हैं कि महिलाएं विरासत में अक्षम हैं। पैरा यदि एक हिंदू पुरुष की निर्वसीयत मृत्यु होने पर संपत्ति स्व-अर्जित संपत्ति है या एक सहदायिकी या एक पारिवारिक संपत्ति के विभाजन में प्राप्त की गई है तो वह उत्तरजीविता द्वारा नहीं बल्कि विरासत द्वारा स्थानांतरित होगी और ऐसे पुरुष हिंदू की बेटी अन्य सपिंड के लिए वरीयता में ऐसी संपत्ति विरासत में पाने की हकदार हैं। मामले में अदालत ने कहा कि विचाराधीन संपत्ति मरप्पा गौंडर की स्व-अर्जित संपत्ति थी, जबकि परिवार उनकी मृत्यु के बाद संयुक्त था, इसलिए उनकी एकमात्र जीवित बेटी अम्मल को विरासत में यह संपत्ति मिलेगी और संपत्ति उत्तरजीविता द्वारा स्थानांतरित नहीं होगी। पीठ ने अपील की अनुमति देते हुए कहा। पैरा अति संवेदनशील गवाहों के साक्ष्य दर्ज करने और समय-समय पर प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करने के लिए आवश्यक समय के अनुपात में प्रत्येक हाईकोर्ट को जिला न्यायालय के प्रत्येक प्रतिष्ठान में कम से कम एक स्थायी वीडब्ल्यूडीसी स्थापित करने के लिए जनशक्ति आवश्यकताओं के लिए एक अनुमान लगाने की आवश्यकता है और तीन महीने की अवधि के भीतर पूरे राज्य के लिए आवश्यक वीडब्ल्यूडीसी की अधिकतम संख्या का अनुमान लगाया जाना चाहिए। स्टॉप।